नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों, BANGLADESH से हजारों की संख्या में हिंदू भारत की बॉर्डर्स की तरफ आ रहे हैं। हिंदुओं का पलायन हो रहा है, हिंदुओं पर वहां पर लगातार अत्याचार हो रहे हैं, हत्याएं हो रही हैं, उन पर अटैक्स किए जा रहे हैं, हिंदू मंदिरों को जलाया जा रहा है। अब तो पूरी दुनिया भी इस पर, इस मुद्दे पर बात करना शुरू कर चुकी है, लेकिन एक्शन कोई अभी कुछ खास लिया नहीं गया है। ऐसे में BANGLADESH के बहुत सारी संख्या में, हजारों की संख्या में हिंदू जो हैं वो पानी में घुस घुस कर पानी के रास्ते भारत की तरफ आ रहे हैं। इसको लेकर के आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि आगे क्या होने वाला है और भारत का क्या रिस्पांस रहेगा। तो यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, amid attacks Bangladeshi Hindus stage biggest street protest yet. इस बात को लेकर के वहां पर अब बांग्लादेशी हिंदू सब इकट्ठा भी हो गए हैं और protest वगैरह भी कर रहे हैं और सड़कों पर आप देख सकते हो ये हजारों की संख्या में सब लोग इकट्ठा हो गए हैं और protest करना भी स्टार्ट कर दिए हैं वहां की अंतरिम सरकार के खिलाफ। Bangladeshi Hindus protest targeted violence, Mohammad Yunus call attack is heinous. तो इन्होंने अब फाइनली आकर के अपना मुंह खोला और बोला है कि ये जो अटैक्स हो रहे हैं हिंदुओं पर, टारगेटेड अटैक्स किए जा रहे हैं, ये एक हीनियस है। फिलहाल अभी तक तो बहुत सारी घटनाएं घ-, घट चुकी हैं, भारत ने भी इस पर दुख जताया है, लेकिन अभी की जो तस्वीरें आ रही हैं, जो ये हजारों की संख्या में पानी के रास्ते से दोस्तों भारत की तरफ, अ, घुसने का प्रयास किया जा रहा है बांग्लादेशी हिंदुओं के द्वारा, तो इसको लेकर के भी भारत सरकार जो है वो सजग है। bsf वालों को बोल दिया गया है कि भाई इनको ऐसे ना आने दो। और bsf का एक वीडियो भी अभी वायरल हो रहा है ट्विटर वगैरह पर, जिसमें bsf के लोग कह रहे हैं कि हम आपका दुख दर्द समझ पा रहे हैं, लेकिन हम अलाउ नहीं कर सकते अभी आपको, क्योंकि अगर, अम, अगर मान लीजिए भारत अलाउ कर दिया, अभी आप देखो भारत और BANGLADESH की बॉर्डर सीमा सबसे लंबी लगती है, ठीक है ना। भारत किसी भी देश में सबसे ज्यादा बॉर्डर लगाता है तो वो देश है BANGLADESH, जिससे सबसे लंबी सीमा लगाता है। कितना लगाता है? चालीस छियानवे किलोमीटर का, चार हजार छियानवे किलोमीटर की ये बॉर्डर लगाता है। अब मान लीजिए अगर वहां से चारों तरफ से आना शुरू हो गए बांग्लादेशी हिंदू, वहां की संख्या में जब यहाँ लाखों हिंदू अचानक से आ जाएंगे तो पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, इन सब जगहों पर आएंगे। यहाँ पर क्राउड अचानक से बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, फिर वहाँ के नागरिक जो हैं ये भी हो सकता है protest करने लग जाएं, विवाद मतलब बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो अभी के लिए bsf वालों को ये बोला गया है कि अभी हम अलाउ नहीं कर सकते आप लोगों का, आप लोग प्लीज़ यहाँ से लौट जाइए। ऐसा, ऐसी वीडियोस आ रही हैं, माइक लेकर के bsf वाले बड़े प्रेम से बोल रहे हैं कि आपको अगर बांग्ला आती है कि नहीं आती है, जब ये लोग बोले हाँ आती है, तो bsf वालों ने कहा कि आप लोग बात समझने की कोशिश कीजिए, आप सबको एक साथ इस प्रकार से अलाउ नहीं किया जा सकता है, आप लोग प्लीज़ लौट जाइए शांतिपूर्वक, अ, तरीके से, आप लोग, अ, आप लोग का दुख दर्द हम लोग समझ पा रहे हैं, ऐसा bsf के द्वारा यहाँ पर कहा जा रहा है और इन लोगों से रिक्वेस्ट करी जा रही है। लेकिन अभी आप समझिए वहाँ सिचुएशन बहुत क्रिटिकल है, वहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में protest वगैरह चल रहे हैं।
इन सब की शुरुआत कहाँ से हुई, जिन लोगों को ना पता हो, वैसे तो मैंने इस पर वीडियो दी थी, लेकिन फिर से एक बार ब्रीफ दो मिनट में मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए, इनकी शुरुआत हुई यहाँ पर protest को लेकर के। अभी आप समझते जाइएगा कि शुरू कहाँ से हुआ था, पहुंचा कहाँ, उद्देश्य क्या था, ये कुछ पूरा मतलब कि सब कंफ्यूजन वाला हो गया है कि क्या सचमुच उद्देश्य यही था, स्टूडेंट का ही protest था या कुछ और ही मामला था। अभी आप देखिए, शुरुआत में स्टूडेंट्स ने protest करना शुरू किया। स्टूडेंट शुरुआत करता है protest आरक्षण को लेकर के कि आरक्षण को खत्म किया जाए। वहां पर एक्चुअली में आरक्षण मिला करता था जब 1971 में भारत ने पाकिस्तान को वहां से मारकर भगाया था, तो उस टाइम पर BangLADESH के भी बहुत सारे लोग उसमें हिस्सा लिए हुए थे, तो वो स्वतंत्रता सेनानी कहलाए। अब उनके पीढ़ी दर पीढ़ी वाले लोगों को, नागरिकों को, बच्चों को, उनको आरक्षण दिया जा रहा था। उसी आरक्षण को खत्म करने को लेकर के ये डिमांड चल रही थी, protest चल रहा था। फिर ये protest आगजनी में बदला, हिंसा में बदला, फिर ये protest और बढ़ता गया। ये लोग फिर shekh hasina से इस्तीफा मांगने लगे, वहां की प्रधानमंत्री से। स्टूडेंट protest ही अभी चल रहा था। जब इस्तीफा मांगने लगे, चलो हिंसा बहुत ज्यादा बढ़ गई, तो shekh hasina इस्तीफा भी दे दी और इस्तीफा दे करके देश छोड़ करके भी भाग ली। वो भारत में आ गई। भारत में आकर के वो शरण ले लिए फिलहाल। उसके बाद इन्होंने यूएस, यूके वगैरह कई जगह अप्लाई भी किया, हालांकि कुछ जगह रिजेक्ट हो गया। shekh hasina का कहना यह था कि इनको 45 मिनट का केवल समय मिला था कि देश छोड़कर भागो वरना आपको मार दिया जाएगा। और किसने दिया था अल्टीमेटम? यहाँ के सेना प्रमुख है उन्होंने। यहाँ के सेना प्रमुख जनरल वकर उज जमान है और ये अभी दो महीने पहले ही बने थे, अभी तेईस जून को ये बने थे, तीन वर्षों के लिए नियुक्त किए गए थे। इन्होंने ही अल्टीमेटम दिया इनको कि 45 मिनट के अंदर अंदर आप देश छोड़कर भागो और इस्तीफा दे दो यहाँ से, वरना आपकी जान भी जा सकती है। इसके बाद जब वो इस्तीफा देकर चली गई तो इन्होंने ही अनाउंस करके बताया देश को, देश को संबोधित किया और इन्होंने कहा कि अंतरिम सरकार का हम लोग गठन करेंगे राष्ट्रपति से बातचीत कर करके। राष्ट्रपति से बातचीत हुई, बाकी विपक्षी पार्टियों से बातचीत हुई और उसके बाद निकल करके आए मोहम्मद यूनुस। इनको, जो कि ये पूर्व नोबेल शांति पुरस्कार विजेता भी हैं और एक फेमस अर्थशास्त्री हैं, इन पर बहुत सारे भ्रष्टाचार के आरोप भी लगाए गए थे shekh hasina की गवर्नमेंट के द्वारा। वहां पर देखिए, वहां पर ब्लैक एंड व्हाइट चलता है। इनकी जब गवर्नमेंट आएगी shekh hasina की, तब ये विपक्ष के वालों को, लोगों को या तो मरवा देंगी या तो फिर जेल में डलवा देंगी या तो फिर यहाँ से देश छोड़ने को मजबूर कर देंगी। जब इनकी खालिदा जिया की सरकार आती है तब ये shekh hasina के साथ सेम ऐसा करती हैं, तो वहां पर ऐसा ही चलता है। तो अभी तक ये मोहम्मद यूनुस जो हैं, इन पर भ्रष्टाचार वगैरह के बहुत सारे आरोप लगे थे। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब ये अंतरिम सरकार के प्रमुख बनाए गए, उसके कुछ ही समय के बाद इन पर भ्रष्टाचार के केस धीरे-धीरे खत्म होने शुरू हो गए, ये मतलब बरी होना शुरू हो गए। हालांकि इससे पहले shekh hasina 20 साल तक यहाँ पर शासन कर चुकी हैं। 20 साल ये प्रधानमंत्री के रूप में रही हैं। सबसे पहले उन्नीस से 2009 तक रही थी, फिर 2009 से 2014 तक रही, फिर 2019 से 2024 तक रही और 24 से फिर से ये चौथी बार जीत करके आई थी। टोटल पांच बार प्रधानमंत्री बनी थी, लेकिन इनको इस्तीफा देना पड़ा और अब इस्तीफा देकर के ये देश भी छोड़ दी हैं। इनके बेटे ने कहा है कि अब ये दोबारा देश में नहीं लौटेंगे, दोबारा राजनीति में कदम नहीं रखेंगे। लेकिन इन सब का खामियाजा किसे भुगतना पड़ रहा है? खामियाजा भुगतना पड़ रहा है बांग्लादेशी हिंदुओं का। अब देखो, ऐसा पहला मामला नहीं है कि BANGLADESH में अभी हिंदुओं पर अटैक हो रहा है। BANGLADESH में 1971 में भी जब ऐसी वार हुई थी, जब वहां पर पूर्वी पाकिस्तान पर आ, हमला हुआ था, वहां पर protest भी पहले शुरू हुआ चलना, उस टाइम पर भी पाकिस्तानी सेना के द्वारा जिन्हें टारगेट किया जा रहा था, जिन्हें मारा जा रहा था, उसमें आप समझो 80 टू 90 परसेंट हिंदू ही हुआ करते थे। वो लोग जब अटैक कर रहे थे, बांग्लादेशियों को मार रहे थे पाकिस्तानी लोग, या फिर कोई सुविधाएं नहीं दे रहे थे, तो उसमें मैक्सिमम जो पीड़ित रहते थे वो हिंदू ही रहते थे वहां पर। तो कई रिपोर्ट्स का ये भी कहना है कि तब से आज तक लाखों लोगों की मृत्यु की जा चुकी है, लाखों हिंदुओं को मारा जा चुका है। यहाँ तक कि 2013 से अभी तक में भी 3600 से ज्यादा मामले दर्ज हैं जिसमें हिंदुओं को टारगेट करके उन पर अटैक किया गया है। और अभी ये चीजें बहुत तेजी से रैपिडली बढ़ गई, अभी जब ऐसा क्राइसिस हुआ तब, क्योंकि BANGLADESH के shekh hasina का India से रिलेशन काफी अच्छा था, भारत और इन, BANGLADESH का। अब यही रिलेशन बहुत सारे लोगों को रास नहीं आ रहा था। अब ऐसी घटनाओं को लेकर के वहां पर लगातार protest चल रहे हैं, लोग सेव हिंदूज के नाम से कैंपेनिंग भी कर रहे हैं कि वहां पर हिंदू का लाइफ भी मैटर करता है, BANGLADESH में उनको किया जाए। और कुछ लोग का तो ये भी मानना है कि BANGLADESH उनकी धरती है, उनको वहीं पर रहना है और उसको छोड़कर नहीं जाएंगे, हमको यहाँ पर सही तरीके से रखा जाए, हमारी कुछ मांगे हैं, कुछ डिमांड्स हैं, उनको भी पूरा किया जाए, तो ये भी जायज़ है। और कुछ लोग, जैसा कि मैंने आपको बताया, बॉर्डर के रास्ते भारत में आना चाह रहे हैं, तो ये सब चीजें वहां पर चल रही हैं। अच्छा, एक चीज और बीच में घटना घटी, shekh hasina ने बयान दिया। shekh hasina ने बयान ये दिया कि ये सब protest जो हो रहा है ना, आप सोचो कि शुरुआत हुआ स्टूडेंट protest से आरक्षण को लेकर के, फिर बात बढ़ी, मांग आने लगी कि shekh hasina को हटाया जाए, shekh hasina को पद से छोड़ा जाए। उसके बाद फिर अटैक होना शुरू हो गए हिंदुओं पर। मतलब शुरू कहाँ से हुआ था, अंत कहाँ पर आकर के हुआ। इसके पीछे एक गहरी साजिश बताई जा रही है। इसके पीछे बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की आईएसआई और अमेरिका की साजिश है। अमेरिका चाहती थी कि वहां से सत्ता गिरे, जो कि गिर गई। अब अमेरिका ने आईएसआई वालों से कहा चलो भाई मेरा तो हो गया, अब तुम अपना वाला कर लो। आईएसआई वालों क्या था कि हिंदुओं पर अत्याचार किया जाए, हिंदुओं को वहां पर मारा जाए, खत्म किया जाए धीरे धीरे, या फिर उनको पलायन करने पर मजबूर किया जाए। तो अब पाकिस्तान वाला हो रहा है, अमेरिका वाला हो गया, सत्ता चली गई, उनके मन की सत्ता आ गई, अब पाकिस्तान वाला हो रहा है। इसके, इसकी पुष्टि उन्होंने shekh hasina ने खुद की है। इन्होंने कहा है एक बयान में कि अगर सेंट मार्टिन द्वीप को अगर मैं बेचने के लिए सौदा कर दी होती ना, तो मेरी सरकार सेफ रहती, मैं और लंबे समय तक रह सकती थी वहां पर BANGLADESH में, लेकिन मैंने सौदा नहीं किया एक गोरे व्यक्ति के द्वारा, और इसी वजह से मुझे ये भुगतना पड़ रहा है, इसका अंजाम भुगतना पड़ रहा है। ये गोरा देश कोई और नहीं, अमेरिका ही था। उनका साफ साफ इशारा अमेरिका की तरफ ही था, क्योंकि अमेरिका जो है ये सेंट मारिन द्वीप को लेना चाहता है। अगर वो इस BANGLADESH में सेंट मारिन द्वीप को ले लेता है तो फिर उसका यहाँ पर समझ लो वर्चस्व धीरे धीरे बढ़ेगा, मजबूत होगा और वो आगे चल करके India के लिए भी और चाइना के लिए भी एक समझ लो अपना एक मुहरा वहां पर खड़ा कर सकेगा बंगाल की खाड़ी में। तो ये चीजें चल रही हैं अभी, मतलब इसके पीछे बहुत लंबी प्लानिंग थी, बहुत सोची समझी साजिश थी। अमेरिका वाला हो गया, अमेरिका ने सरकार गिरानी चाहिए, वो गिर गया, उसके मन की सरकार बननी थी, बन गई। ऐसे ही पाकिस्तान में इन्होंने किया था, पाकिस्तान में सरकार इन्होंने बदलवा दी। श्रीलंका पे भी आरोप लगते हैं, ऐसा उन्होंने ही किया था। मालदीव पर जैसे चाइना ने किया, चाइना ने फंड करके मालदीव में अपनी मन की सरकार बनवा ली। आजकल ऐसा ही चल रहा है, बैकग्राउंड से बहुत सारी चीजें हो जाती है जिससे छोटे-छोटे देश जो हैं वहां पर सरकारें बदल जाती हैं और कठपुतली की सरकार खड़ी कर दी जाती है। अब पाकिस्तान वाला चल रहा है, पाकिस्तान का क्या था, इनका उद्देश्य क्या है? जैसे पाकिस्तान में ये हिंदुओं को बिल्कुल खत्म करने पर लग गए, ऐसे BANGLADESH में भी ये करने पर लगे हुए हैं। फिलहाल इस पर आपकी क्या राय है, आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। फिलहाल ये आप देख लो कुछ मांगे हैं जो हिंदू के द्वारा, बांग्लादेशी हिंदुओं के द्वारा वहां पर डिमांड्स की जा रही है। ये वो लोग डिमांड कर रहे हैं जो बांग्लादेशी हिंदू चाहते हैं कि हमें रहना है यहाँ पर, ये हमारा भी देश है और हमें ये राइट्स चाहिए, ये ये चीजें चाहिए जिसको लेकर के हमें प्रोटेक्टर, जिससे हमें फील हो। क्या क्या हो, हिंदुओं पर हमले के मामले में त्वरित सुनवाई के लिए एक फास्ट ट्रैक ट्रिब्यूनल का गठन किया जाए, अल्पसंख्यक संरक्षण कानून लागू किया जाए, हिंदू धार्मिक कल्याण ट्रस्ट को फाउंडेशन में अपग्रेड किया जाए, पॉली एजुकेशन बोर्ड का आधुनिकीकरण किया जाए, दुर्गा पूजा के दौरान पांच दिनों की छुट्टी घोषित की जाए और अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय की स्थापना करने की मांग की जाए। इसके अलावा अल्पसंख्यकों के लिए संसद में दस परसेंट सीटें रिजर्व की जाए, जिससे संसद में भी ये लोग अपना, अपनी बात रख सकें, अपना रिप्रेजेंटेशन कर सकें। तो ये अभी के वर्तमान में वहाँ की डिमांड्स हैं। फिलहाल आपका क्या ओपिनियन है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। एक जरूरी मैं सूचना देना चाहता हूं, देखिए दोस्तों, अभी चौदह अगस्त से टेक्स्ट बुक का मिडनाइट से तेरह अगस्त की रात से ही एक बिगेस्ट सेल स्टार्ट होने वाला है और इसमें भारी डिस्काउंट आपको दिया जाएगा। ये डिस्काउंट अभी आप गेस करो कितना हो सकता है, लेकिन बहुत ही बड़ा डिस्काउंट होने वाला है क्योंकि इंडिपेंडेंस डे पर आज़ादी के सपनों का पास ये होने वाला है और इस बार तो इसमें आपको बहुत सारे प्राइजेस जीतने का भी मौका मिलेगा, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। आप तैयार रहिए, परसों से स्टार्ट होने जा रही है सेल। ये सेल टेक्स्ट बुक पास प्रो पर होगी, तो आप लोग तैयार रहिएगा इसके लिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।